तो ये certificate काम का होगा, exam pattern क्या होगा, exam में पूछा क्या जाएगा, कि ऐसी और एक apprenticeship की form निकला हुआ है Hello students, I am back, मैं कुछ नई vacancies के साथ आया हूँ, आज मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ Indian versus bank में apprenticeship की जगा निकली हुई है, मतलब आप लोग वहाँ पे apprenticeship कर सकते हूँ, एक साल के लिए इसमें आपको पैसे भी देंगे, और साल भर की contract है, यहाँ पे वो आपको permanent नहीं करने वाले, फिलाल तो भी यहाँ पे इसी बात हो रही कि एक साल तक आपको apprenticeship का course देंगे, उसके बाद वो आपको एक national level का certificate देंगे, जो certificate आप ऐसे exams में लगा सकते हो, जहाँ पे experience मांगा हुआ है, यह जो आपको certificate मिलेगा, यह definitely आपको कोई भी other private banks या जब भी experience मांगता है government exams में, तो आप वहाँ प करना है, तो इसके main जो dates है, जो है कि 28 तारिक से शुरू हो चुका है, 28 अगस से, और यह form fill कर सकते हैं, 10 September के पहले, इसमें date बहुत कम दी उन्होंने, कुछ 13 दिन की dates दी हुई है, तो आप आज यह देख रहे हो, तो आप आज के आज ही अगर आप interested हो, तो इसका form fill कर लीज जाएगी, अब exactly होता क्या है, वो समझ लेते हैं, इसकी कुछ vacancies दी हुई आपको, इसके बाद age criteria क्या समझ लेंगे, तो देखिए minimum age criteria 20 years से maximum 28 साल तक दिया हुआ है, ठीके, अब इसमें आपको minimum graduate होना बहुत जरूरी है, तो आप अगर 20 साल के हो, और अगर graduate हुए हो, तो आप यह form fill कर सकोगे, वैसे ही इसमें आप देख सकते हो, SC, ST, OBC, PWBD के लिए भी कुछ extension दिया है, relaxation दिया हुआ है ages में, मैं आगे बताने वाला हूँ, आगे देखते हैं, बचो education qualification क्या है, जैसे मैंने कहा, आप कोई भी university से आपका degree होना जरूरी है, देखो यहाँ पर लि बोद देट्स आर इंक्लिजिव, और जैसे मैंने कहा, इसमें स्टाइफन बहुत कम रहता है, बचो, स्टाइफन क्या रहेगा, जैसे मैंने कहा, इसमें स्टाइफन बहुत कम रहता है, बचो, almost 10,000 के असपा स्टाइफन है, metro cities में, urban cities में ये कुछ 7,500 होगा, और semi-urban रूरल में 5,500 होगा, तो ये post कुन बच्चों के लिए है, जो बच्चे, सिर्व experience लेना चाहते है, इंडि certificate काम का होगा, जो बच्चे इसके लिए इंट्रेस्टेड है, form fill करिएगा, exam कैसी होगी, उस पे भी बात करूँगा, उस पे भी ध्यान देंगे, सबसे पहले exam pattern क्या होगा, exam में पूछा क्या जाएगा, so exam में जैसे अभी तक आपने देखा, IBPS में, जितने bank exams होती है, हर ए paper solve करना है, और इसमें जो बच्चे सिलेक्ट होंगे, इसमें जो qualify करेंगे, qualify होने के बाद ये दिखाया हुआ है, देखो, local languages की एक test दी जाएगी, मतलब जो भी local language के लिए आप form fill कर रहे हो, ये और national level की जगह है, आप south से भर रहे हो, east से भर रहे हो, central से भर रहे हो form, तो local language, regional language होगी, वो आपको आती है क्या, एक basic test आपके conduct की जाएगी, इसके बारे में आपको बताया हुआ है, बचो, अब examination fees क्या है, वो समझ लीजे, अगर आप इसके लिए interested हो, तो general OBCWS लोगों को 800 plus GST, ये 944 रुपीज पे करने पड़ेंगे, अगर PWBD हो, तो 472, और अग आपको 708 रुपे पे करने पड़ेंगे, ठीके, इसका form fill करने के लिए, अब कैसे apply करने आपको इस exam के लिए, उसके लिए आपको सबसे पेले search करना है, BFSI SSC करके आप search करोगे, और BFSI Sector Skills Council of India, यहाँ पे आप click करोगे, ओके, जब आप इस line पे click करोगे, उसके बाद, आप यहाँ क्लिक करेंगे, देखिए, इसके बाद देखो यह आयोबी apprenticeship program, ठीके, यह new, यहाँ पे आप click करोगे, click होने के बाद, देखो यह कैसा page open होगा, जिब में apprenticeship application form, click here to apply, यहाँ पे आप click करने वाले हो, okay, once you click here, ऐसा form open होगा, Indian Overseas Bank का, इसके लिए आप पूरे इसक जो basic से चीज़े पूछिए, वो आप सब feel करेंगे, submit करेंगे, submit होते बराबर, आपका form feel हो जाएगा, एक link आएगी, आप payment करोगे, process will be done, apprenticeship जो भी करना चाते है, शरूर करिए, इसमें पैसे भी आ रहे है, अगर आपको जैसे बहुत से बच्चे होते हैं, जिनको जो बैंक बैंक का भी experience, certificate मिलेगा, with stipend, तो अगर आप interested हो, तो ज़रूर ये form आप feel करेंगे, हाई हो आपको ये वीडियो informative लगा होगा, ऐसे और वीडियो देखने के लिए, चानल को ज़रू subscribe करिए, like करिएगा, और आपको पसंद आया, तो comment ज़रूर करिए, आपको एक चीज़ औ पता हूँ कि ऐसी और एक apprenticeship की form निकला हुआ है, वो कैसा है, उसके बारे में भी में एक नए वीडियो बनाने वालो, so stay tuned, मिलते अगले वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, thank you